हाँ जी, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel sky chemistry classes में। और आज की इस क्लास के अंदर अपन देखने वाले हैं अष्टक नियम के अपवाद, कि अष्टक नियम ने वो कौन-कौन सी कमियां छोड़ दी थी उनकी यहाँ अपन चर्चा करने वाले हैं। कि अणु जो है वो परमाणुओं के संयोजन से निर्मित होते हैं और परमाणु आपस में मिलकर अणु इसलिए बनाते हैं ताकि वो अपने बाह्यतम कोश में आठ इलेक्ट्रॉन प्राप्त कर सकें, और जिनके अंतिम कोश में आठ इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं वो आबंधन या बंध निर्माण या रासायनिक आबंध बनाने की प्रक्रिया में भाग नहीं लेते हैं, जैसे उत्कृष्ट गैसें। इन सब की बात अपन पीछे कर चुके हैं। उसके बाद है अष्टक नियम के अपवाद, यानी कौन-कौन से एक्सेप्शंस रह गए जो अष्टक नियम का पालन नहीं करते। देखिए अष्टक नियम के अपवाद में पहला अपवाद देखते हैं, केंद्रीय परमाणु का अपूर्ण अष्टक। केंद्रीय परमाणु का अपूर्ण अष्टक। द्वितीय आवर्त के वे सदस्य जिनके अंतिम कोश में यानी संयोजी कोश में चार से कम इलेक्ट्रॉन होते हैं, वो जब अणु निर्मित करते हैं तो उनके केंद्रीय परमाणु पर आठ से कम इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं। द्वितीय आवर्त के सदस्य जिनके संयोजी कोश में चार से कम इलेक्ट्रॉन होते हैं, वो जब अणु निर्मित करते हैं तो उनके केंद्रीय परमाणु में आठ से कम इलेक्ट्रॉन होते हैं, यानी केंद्रीय परमाणु के पास अष्टक पूर्ण नहीं होता है, आठ से कम इलेक्ट्रॉन केंद्रीय परमाणु के पास होते हैं। कौन से आवर्त के? द्वितीय आवर्त के सदस्य जिनके संयोजी कोश में चार से कम इलेक्ट्रॉन होते हैं। और वो कौन कौन से हैं? तो वो एग्जाम्पल्स में L I C L, A L C L three, B E C L two, B F three, B C L three, ये सब क्या है? अपूर्ण अष्टक वाले केंद्रीय परमाणु इनके अंदर पाए जाते हैं, वो अणु है। अब देखो लिथियम के संयोजी कोश के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन? एक।
क्लोरीन के संयोजी कोश में सात इलेक्ट्रॉन, दो, चार, छः और ये सात। अब देखो इसके तो आठ हो गए, सात तो थे, एक साझे में लिथियम वाला लग गया, लेकिन लिथियम के कितने रह गए? केवल दो ही रह गए, तो इसका अष्टक पूरा नहीं हुआ। ये केंद्रीय परमाणु है क्योंकि इसकी विद्युत ऋणता क्या है? कम। फिर एल्यूमिनियम की बात करें तो एल्यूमिनियम के संयोजी कोश में तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, तेरहवें वर्ग का सदस्य है। इसके साथ कौन जुड़ा हुआ है? क्लोरीन जुड़ा हुआ है। क्लोरीन के संयोजी कोश में सात सात इलेक्ट्रॉन होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि ये सत्रहवें वर्ग का सदस्य है। ये तो इसके आठ ये, इसके आठ ये, इसके आठ ये, लेकिन एल्यूमिनियम के कितने रह जाएंगे? केवल और केवल छह इलेक्ट्रॉन ही रह जाएंगे। तो इनमें केंद्रीय परमाणु का क्या है? अष्टक पूरा नहीं है, अपूर्ण अष्टक है। केंद्रीय परमाणु के पास आठ इलेक्ट्रॉन नहीं है। तो ये अपूर्ण अष्टक की व्याख्या जो है वो क्यों पाया जाता है और ये अणु फिर कैसे बना लेते हैं? क्योंकि अष्टक नियम तो कहता ही है कि जिनके आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं वो साझा करके बनाए या इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से बनाए, आठ इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं तो अणु निर्मित होता है। आठ इलेक्ट्रॉन प्राप्त करने का सारा खेल है, लेकिन यहाँ आठ इलेक्ट्रॉन प्राप्त नहीं हो रहे केंद्रीय परमाणु, वो फिर भी अणु निर्मित हो रहे हैं, तो इसकी व्याख्या जो है अष्टक नियम द्वारा नहीं की जा सकती। फिर सेकंड है विषम इलेक्ट्रॉन अणु। कुछ अणु ऐसे हैं जिनके संयोजी कोश के इलेक्ट्रॉनों का टोटल योग विषम संख्या में है। उन अणुओं में केंद्रीय परमाणु या किसी एक परमाणु का अष्टक अपूर्ण रहता है। उनमें अष्टक सभी परमाणुओं का पूर्ण नहीं होता है। विषम इलेक्ट्रॉन अणु जैसे एनओ है, एनओ में नाइट्रोजन के संयोजी कोश में पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं, प्लस ऑक्सीजन के संयोजी इलेक्ट्रॉन कोश में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं, टोटल ग्यारह इलेक्ट्रॉन काम में लेने अपने को। अब ग्यारह इलेक्ट्रॉन जब हैं तो अपन इसको लुईस संरचना में कन्वर्ट करेंगे तो देखो ऑक्सीजन मैं एक बार डबल बॉन्ड बना देता हूं, यानी चार इलेक्ट्रॉन लगा दिए नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में। मेरे को ऑक्सीजन का अष्टक पूरा करना है तो मेरे को ऑक्सीजन को चार इलेक्ट्रॉन और देने पड़ेंगे, चार ये साझे वाले और चार इसके पर्टिकुलर हो जाएंगे आठ, ये अष्टक पूर्ण हो जाएगा।
अब बच गए कितने? ग्यारह में से आठ काम में आ गए, कितने बच गए? तीन। देखो नाइट्रोजन के पास कितने रह गए? चार ये साझे वाले और तीन ये सात, इसके सात इलेक्ट्रॉन, इसके आठ। अब मैं यदि इसके आठ कर दूं तो उसके साथ रह जाएंगे, बात वो की वही है, लेकिन अपने को अधिक विद्युत ऋणी परमाणु जो है उसका अष्टक पूर्ण करना है, कम विद्युत ऋणी परमाणु का अष्टक अपूर्ण रखना है। इस बात का ध्यान रखना है। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन ये तो लेके रहेगा, विद्युत ऋणता यानी खींचने की पावर जो है इलेक्ट्रॉनों को वो ज़्यादा है, ज़्यादा विद्युत ऋणता वाले के, तो अष्टक उसका पूरा करना है, दूसरे का अपूर्ण अष्टक रख देना है। तो जिन अणुओं के अंदर भाग लेने वाले परमाणुओं के संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या का टोटल विषम संख्या में है, उनमें सभी परमाणुओं का अष्टक पूर्ण नहीं होता है। तो इसकी भी अष्टक नियम द्वारा व्याख्या नहीं की जा सकती है, अष्टक नियम का यहाँ पालन नहीं होता। इसके अलावा दूसरा एग्जाम्पल है NO2। Nitrogen के संयोजी कोश में पांच इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीजन दो हैं, प्रत्येक के छह इलेक्ट्रॉन होते हैं, छह दूनी बारह और पांच, टोटल सत्रह इलेक्ट्रॉन काम में लेने अपने को। देखो ये नाइट्रोजन, एक तरफ डबल बॉन्ड बना दो और एक तरफ सिंगल बॉन्ड बना दो, ये लो ऑक्सीजन। अब देखो इस ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट करना है तो चार तो ये हो गए, चार और दे दो आठ हो गए। अब इस ऑक्सीजन का ऑक्टेट करना है तो दो तो ये रहे, चार छः और ये आठ, ये आठ इलेक्ट्रॉन। और अब कितने बच गए? दो, दो चार, दो छः, दो आठ, चार बारह, दो चौदह, दो सोलह और एक ये सत्रह। तो इसके कितने? नाइट्रोजन के चार, दो छः, एक सात। ध्यान ये रखना है कि ज़्यादा विद्युत ऋणताओं के लिए जहां तक संभव हो अष्टक पूरा करना है, कम विद्युत ऋणताओं वालों का अष्टक पूरा नहीं हो तो चलेगा। तो मैं इसको यूं लिख सकता हूं, नाइट्रोजन ये सिंगल बॉन्ड। अब इस स्ट्रक्चर में फॉर्मूला बेस अपन ज्ञात कर सकते हैं, वो एक अलग चीज़ है, लेकिन इलेक्ट्रॉन केंद्रीय परमाणु जो है उसका सात और इन दोनों का अष्टक कंप्लीट हो गए, लेकिन विषम संख्या में इलेक्ट्रॉन होने के कारण इस नाइट्रोजन का अष्टक पूर्ण नहीं हो पाएगा। तो वे अणु जिनके अंदर भाग लेने वाले परमाणुओं के संयोजी इलेक्ट्रॉनों का कुल योग विषम संख्या में होता है, उनमें सभी परमाणुओं का अष्टक पूर्ण नहीं होता। यह है विषम इलेक्ट्रॉन अणु, अष्टक नियम का पालन नहीं करते। फिर थर्ड है प्रसारित अष्टक, ये एक और कमी रह गई, इसको कहते हैं expanded octet, expanded octet. यानी अष्टक में तो आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, आठ से ज्यादा जब इलेक्ट्रॉन होते हैं अष्टक में तब उसको कहते हैं प्रसारित अष्टक, यानी अष्टक क्या हो गया, फैल गया, तो उसको कहेंगे प्रसारित अष्टक। तृतीय और उससे आगे, थर्ड और उससे आगे के जो पीरियड्स हैं उनके जो एलिमेंट्स हैं, थर्ड और नेक्स्ट पीरियड्स के एलिमेंट्स जो हैं उनके अंदर प्रसारित अष्टक की स्थिति पाई जाती है। क्यों? क्योंकि उनके अंदर थ्री एस और थ्री पी के अतिरिक्त, जब थ्री एस और थ्री पी भाग लेते हैं तो एक तो एस और तीन पी, टोटल कितने कक्षक, चार कक्षक भाग ले रहे हैं, तो बंध कितने बनेंगे, चार, और चार बंधों में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, आठ। अष्टक नियम का पालन करेंगे। लेकिन ये तो दूसरे आवर्तक ही लागू होता है। तीसरे आवर्त में क्या होता है, थ्री एस थ्री पी के अतिरिक्त थ्री डी कक्षक भी पाए जाते हैं। अब थ्री डी कक्षक पाए जाते हैं तो कक्षक कितने हो गए, एक तीन चार पांच नौ। अब नौ में से कितने भाग लेते हैं वो एक अलग चीज है, लेकिन चार से ज्यादा कक्षक आबंधन में भाग लेंगे, यानी चार से ज्यादा आबंधों का निर्माण करेंगे। यदि पांच बंध बनते हैं तो दस इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। तो तीसरे और उससे आगे के आवर्त के जो सदस्य हैं उनमें थ्री एस थ्री पी और three D, sorry three S three P के अतिरिक्त थ्री डी कक्षक भी रासायनिक आबंधन की प्रक्रिया में भाग लेते हैं। परिणाम स्वरूप निर्मित होने वाले आबंधों की संख्या चार से अधिक होती है, यानी संयोजकता चार से ज्यादा हो जाती है। और जब संयोजकता चार से ज्यादा होगी, आबंध चार से ज्यादा होंगे, तो उस परमाणु के आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन उस पर पाए जाएंगे, और आठ से जब ज्यादा इलेक्ट्रॉन पाए जाएंगे तो उसको अपन कहेंगे प्रसारित अष्टक, expanded octet. ये स्थिति जो है वो थर्ड और उससे आगे के आवर्तों में पाई जाती है और उसका कारण थ्री डी कक्षक का पाया जाना है। तो थ्री डी कक्षक के पाए जाने के कारण वो अपने अष्टक को क्या कर लेते हैं, प्रसारित कर लेते हैं, चार से ज्यादा आबंधों का निर्माण कर लेते हैं। अब देखो ये किस में पाया जाता है, तो कार्बन ग्रुप के सदस्य हैं, जैसे कार्बन के बाद में नाइट्रोजन के नीचे वाला सदस्य फास्फोरस है, उसका सदस्य पी एफ फाइव molecule है, इसमें फास्फोरस पांच बंध बना लेता है, ये लो। फिर ऑक्सीजन के वर्ग का सदस्य है सल्फर एस एफ सिक्स, इसमें छह आबंध बना लेता है। अब पांच बंध हैं तो हर एक बंध में दो दो इलेक्ट्रॉन होंगे, आपको पता है ये तो एक बंध में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो पांच बंधों में दस इलेक्ट्रॉन, तो फास्फोरस के पास टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो गए दस, आठ से ज़्यादा है, प्रसारित अष्टक है। सल्फर के पास देखो छह बंध बना रखे हैं एस एफ सिक्स में, तो केंद्रीय परमाणु के पास देखो छह बंधों में बारह इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, कितने, बारह इलेक्ट्रॉन। ये प्रसारित अष्टक है। ऐसे ही कुछ और अणु भी पाए जाते हैं, लेकिन जैसे सल्फर का डाइक्लोराइड है एस सी एल टू, उसमें सल्फर जो है वो आठ इलेक्ट्रॉन रखता है, तो सल्फर ऐसा तत्व हो गया जो अष्टक नियम का पालन भी करता है और नहीं भी करता है, यानी प्रसारित अष्टक की स्थिति भी होती है और प्रसारित अष्टक की स्थिति नहीं भी होती है, दोनों स्थितियों के यौगिक जो है वो निर्मित करता है। कौन? सल्फर। तो ये तो बात हुई जब केंद्रीय परमाणु के पास या किसी परमाणु के पास चार से अधिक आबंध निर्मित करने के कारण आठ से अधिक इलेक्ट्रॉन होते हैं तो उसको प्रसारित अष्टक कहते हैं। उसमें पी एफ फाइव के अंदर प्रसारित अष्टक फास्फोरस के पास दस इलेक्ट्रॉन है, एस एफ सिक्स में सल्फर के पास दस इलेक्ट्रॉन है, इसके अलावा H two S O four में सल्फर के पास भी दस, सॉरी बारह इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं H two S O four. तो वो है प्रसारित अष्टक, H two S O four ये होता है। ये सल्फर ने दो दो चार दो छः बना रखे हैं बंद, और छः बंदों में बारह इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, तो केंद्रीय परमाणु के पास बारह इलेक्ट्रॉन, आठ से चार अधिक इलेक्ट्रॉन होंगे। तो ये तो बात हुई प्रसारित अष्टक की। उसके बाद अपन फोर्थ देखते हैं। अब अष्टक नियम जो है वो उत्कृष्ट गैसों की अक्रियता पर आधारित है। ये मान के चलता है अष्टक नियम कि उत्कृष्ट गैसें जो है वो अक्रिय होती है क्योंकि उनके अंतिम कोश में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, और कोई परमाणु जो है वो रासायनिक आबंधों का निर्माण इसलिए करता है ताकि अपने अंतिम कोश में आठ इलेक्ट्रॉन प्राप्त कर लें। लेकिन अक्रिय गैसें या उत्कृष्ट गैसें खुद भी यौगिक बना लेती हैं जिनके अंतिम कोश में आठ इलेक्ट्रॉन होती हैं, नहीं बनाने चाहिए, लेकिन आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं उसके बावजूद जो है क्या कर लेती है, अणुओं और यौगिकों का निर्माण कर लेती है। तो फिर यहाँ अष्टक नियम ये नहीं बता पाया कि अक्रिय गैसों के अंतिम कोश में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं तो फिर वो यौगिक या अणु क्यों निर्मित करती है।
अक्रिय गैसों की अक्रियता पर आधारित अष्टक नियम अक्रिय गैसों द्वारा निर्मित अक्रिय गैसों द्वारा निर्मित यौगिकों या अणुओं जैसे X C F two, K R F two, X E O two F two की व्याख्या नहीं कर पाया। ये नहीं बता पाया कि जब अक्रिय गैसों के अंतिम कोश में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं तो उनको ऐसी कौन सी नौबत आ गई कि वो क्या कर लें, यौगिकों का निर्माण कर लें। जब उनके पास आठ इलेक्ट्रॉन है तो क्यों यौगिक बनाती है, ये स्पष्ट नहीं कर पाया। इसके बाद अष्टक नियम जो है वो अणुओं की आकृति नहीं बता पाया, वो इसकी पांचवी कमी रह गई कि अणु जो है वो आकृति में किस टाइप के होंगे, यानी एक्स सी एफ टू की आकृति कैसी होगी, एक्स सी एफ सिक्स की आकृति कैसी होगी, एस एफ सिक्स की आकृति कैसी होगी, H two S O four की आकृति कैसी होगी, पी एफ फाइव की आकृति कैसी होगी, उन अणुओं की आकृतियों का इस बारे में व्याख्या जो है वो अष्टक नियम नहीं कर पाया। ये उसकी एक और कमी रह गई। और लास्ट कमी ये रह गई कि वो अणुओं की ऊर्जा के बारे में और अणुओं के स्थायित्व के बारे में भी नहीं बता पाया कि किस मॉलिक्यूल की कितनी एनर्जी होगी और उसका स्थायित्व कितना होगा, वो किस पे डिपेंड करेगा। अणुओं के स्थायित्व और ऊर्जा की व्याख्या भी नहीं कर पाया। ये था अपना अष्टक नियम और उसके अपवाद। अब आपने अभी तक यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन मिल जाए। वीडियो अच्छा लगे तो ये वाला बटन ज़रूर दबाएं। थैंक्स।